दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं Importance of Delegation मतलब की अंतरान का महत्व क्या है क्यों हमें एक संस्ता में यह लागू करना चाहिए क्या-क्या इसका महत्व है क्या-क्या इसके लाब है इसके बारे में आज हम जानने वाले है अब तक दोस्तो हम जान चुके हैं कि Delegation of Authority क्या होता है और इसके क्या-क्या elements है आज हम इसी Importance जानेगे तो आए दोस्तो जड़ा टाइम ना वेस्ट करते हैं शुरू करते हैं आज के हमारी वीडियो आगे बढ़ने से पहले दोस्तो मैं आपको बता दू अब आप हमारे Instagram या Facebook पेसे भी जुड़ सकते हैं तो दोस्तो यदि बात की जाए Importance of Delegation अंतरण के महतिगी तो दोस्तो इसका पहला Importance यह है कि प्रभावी प्रबंध मतलब की Effective Management इससे होता है अब यह कैसे होता है यह जानते हैं दोस्तो तो दोस्तो सीरी सी बात है Delegation में क्या होता है हम क्या करते है Delegation में Delegation में जो हमारा Boss होता है वो अपने Subordinates को काम देता है बराबर बात है काम देता है Responsibility देता है और उसको कुछ Rights भी देता है अब Manager लोग क्या होते हैं फिरी हो जाते है क्यों क्योंकि अपना काम तो उन्होंने Subordinates को दे दिया तो अब वो क्या है फिरी है अब वो उस काम का Supervision कर सकते हैं काम में कुछ कमिया है कर रहे हैं Subordinates तो उनको बता सकते हैं बोलो भी इस तरीके से आप काम कीजिए और इसके अलावा भी और भी संस्ता में जो भी अन्य महत्मून काम है अधर जो Importance Works है उन पर वो ध्यान दे सकते हैं ठीक है? Supervision कर सकते हैं अधर जो बहुत से काम होते हैं ना Company में अधर Works पर दान देते हैं और दोस्तों वो काम करने के नए-ने तरीके भी खो सकते हैं ठीक है? तो इससे क्या होता है? Management Effective होता है Delegation से इसके लाव दोस्तों यदि हम दूसरे Important की बात करें तो कर्मचारी को विकास यानि कि Growth of Employees अब Delegation से कर्मचारी को विकास कैसे होता है? तो सीधी से बात है Delegation जब होता है तो हम Workers को कुछ Responsibility देते हैं इससे दोस्तों क्या होता है? उनको अपना Talent दिखाने का और उपयोग में लेने का मोगा मिलता है अब सर मिलता है कि हाँ साब ये काम मुझे करना है और इस तरह से करना है अच्छी तरीके से करना है काम दोगे तब ही तो हो कुछ करेगा या तब ही अपना Talent और Skills शो कर पाएगा इससे उसकी जो Skills पहले से होती है वो भी Develop होती है ऐसे काम करने से वो लोग Expert बन जाते हैं उस काम में और उनका Future Secure हो जाता है Future में भी उनके Growth होती है और आने वाले Time के वो भी Manager बनने लायक हो जाते है या फिर योग्य हो जाते है Experience मिलता है इसी से तो फिर आगे प्रमोशन होता है ने उनका तो इस तरह से यह क्या करता है करमचारियों के Development में उनकी Growth में सहायता करता है इसके लाव दोस्तों इसकी तीसरे Importance है कि करमचारियों की प्रेड़ना Motivation of Employees कैसे? सीरी सी बात है जब अपना Boss हमें कोई काम देगा जब कोई Boss किसी Worker को काम देता है तो कही न कही यह सोच करी काम देता है कि यह काम करने के लिए यह आदमी suitable है यह सोच के देता है मतलब उसको कही न कही हम पर विश्वास है कि यह व्यक्ति यह काम सही डंग से कर सकता है तो इससे क्या होता है कही न कही Employees को Motivation मिलता है कि हाँ सर ने हमें इस योग के समझा इस Capable समझा कि हम यह काम कर सकते हैं और अच्छी तरीके से कर सकते हैं तो यह motivate करता है कि इसको Employees को तो इस तरह का यह एक Manoagenic Lab भी इसका है अब इसका दोस्तों अगला जो Importance है वो है दोस्तों विकास का सरली करने अब यह क्या है तो सीडी सी बात है Delegation एक संगटन को Growth करने में मदद करता है जैसे कि मैंने बताये भी Boss जब दोस्तों काम दे देना तो Employees की Capability देखते हैं उसकी Qualification देखते हैं उसको देखकर ही काम देते हैं तो वो लोग क्या करेंगे काम करेंगे तो उनको Experience मिलेगा और आने वाले टाइम में यदि Company नया प्रोडक्ट लाना चाहेगी तो भी वही रक्ती काम कर पाएंगे क्योंकि उनको Experience हो जाएगा न Manager जब अपने वर्कर्स को काम देगा तो वो काम में काईना के Expert बनेंगे बनेंगे और यदि Company आगे Growth करना चाहरी है विकास करना चाहरी है नया Productive Market में उतारना चाहरी है या फिर नया Market Cover करना चाहरी है तो क्या होगा वे उसके लिए तयार होंगे जो पुराने वर्कर्स है ठीक है और उनके Workforce एकदम तयार होगी अब यदि दोस्तों इसके अगले जो Impotence की बात की जाए तो वो है प्रबंद की सोपान शंकला का आधार ठीक है अब इसका क्या मतलब होता है एक चीज़ तो तो तया है कि Delegation जो होता है Delegation में हम Boss जो है Responsibility और Rights दे रहा है तो कही ना कही उनके बीच में कोई ना कोई Relation बन रहा है बराबर बात और सोपान शंकला हमें क्या बताती है सोपान शंकला में एक Relation होता है Employees के बीच Workers के बीच जैसे मान लोग एक chain है A, B, C, D, E A उपर वाला कनपचारी B उससे नीचे, C उससे नीचे अब E को कोई Message पहुचाना है A तक E को कोई Message पहुचाना है A तक तो Web पहले किसको बोलेगा D को बोलेगा D किसको बोलेगा C को C B को बोलेगा फिर A को बोलेगा तो इस तरह से एक सोपान शंकला होती है Scalar chain होती है किसमें Management में तो ये उसका Base बनाता है क्यों क्योंकि हम अधिकार और Responsibility बाढ़ता है तो अपने आप एक Develop हो जाती है Chain हमें पता चल जाता है कि हम किसके प्रदी Responsible है और हमें किसको क्या Report देनी है तो एक Base तयार हो जाता है अब दोस्तों यदि इसके Last Impotence की बात की जाए तो वो है उत्तम समझस से यानि की Better Coordination जब दोस्तों काम लोगों में बट जाता है काम Assign हो जाता है Duty Assign हो जाती है लोगों को तो Confusion नहीं रहता है कि किसको कौन सा कारे करना है इस्तिती एकदम साफ Clear Cut रहती है Clear Picture हो जाती है किसको कौन सा काम करना है किसको कह Report देनी है जिससे दोस्तों क्या होता है कि कारे का Duplication नहीं होता पुंद्रावर्ती नहीं होती है एक कारे बार बार नहीं होता है जिससे संसादनों का जो है दुरूपे हो गया फिर Misuse नहीं होता है मतलब Way Stage नहीं होता है इसके अलावा Leap Up होती मतलब घास काटना भी नहीं होता क्यों? क्योंकि क्या है इसमें Responsibility, Rights और Accountability टैक कर दी जाती है बोले भया आप इस काम के प्रती Responsible हैं और इसकी Accountability होगी ठीक है? तो आदमी लीपा पोती मतलब घास नहीं काट सकता और इससे क्या होगा? सबको जब ये चीज़े क्लियर हो जाएंगी तो सभी Departments में सभी Levels में, प्रबंध के सभी कारियों में एक Coordination इस्तापित हो जाता है बेस बन जाता है, ठीक है? तो इस तरह से दोस्तो जो Delegation है वह है बहुत ही Important element है किसका Management का ठीक है? बहुत जरूरी है Delegation of Authority करना और Importance भी है, कई फायदे भी है जैसे अबने पढ़े आभी, ठीक है? Importance फायदे है, आप कुछ भी बोल सकते हैं तो उम्मिद करता हूँ, आपको ये समझ में आयोगा तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना वीडियो ये पसंद आया, तो वीडियो को लाइक करें चैनल पो सब्सक्राइब करें और शेर भी करें धन्यवाद